ओम शांति। आज दिनांक 17 मई 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएं दी उन शिक्षाओं का मनन करेंगे। आज बाबा बोले, आधा कल्प तुमने जिस्मानी यात्राएं की, अब रूहानी यात्रा करो। घर बैठे बाप की याद में रहना, यह है वंडरफुल यात्रा। वंडरफुल बाबा आता है, वंडरफुल ड्रामा का राज सुनाता है और वंडरफुल यात्रा सिखाता है। तो हमारा पिता परमात्मा इस धरा पर अवतरित होकर हम बच्चों को नॉलेज देते हैं कि अब तक तुमने जो भी यात्राएं की वे थी जिस्मानी यात्राएं, उनमें waste of money, waste of time and waste of power किया। तो अब मैं आता हूं तुम्हें व्यर्थ से मुक्त बनाने। चूंकि मैं तुम्हारा रूहानी बाप हूं, तुम्हें अपने घर ले जाने के लिए आया हूं, तो अब मैं तुम्हें ऐसी वंडरफुल यात्रा सिखाता हूं जो तुम घर बैठे ही अपने पिता परमात्मा को याद करते हो, अपने घर को याद करते हो और जिस दुनिया में जाना है उस दुनिया को याद करते हो। आदि पिता ब्रह्मा बाबा कहते हैं, बच्चे तुम जानते हो हम अभी देह अभिमानी थे, अभी बाप आकर हमको देही अभिमानी बनाते हैं, आत्माओं को वापस घर ले जाने के लिए। अब तुम रूहानी यात्रा पर हो, इसमें कर्मेंद्रियों की बात नहीं रहती। यात्रा पर हमेशा पवित्र रहते हैं, फिर लौट कर आते हैं तो विकारी बन जाते हैं। मनुष्य लोग यात्रा पर जाते हैं, वहाँ पवित्र रहते हैं और फिर लौट कर विकारी बन जाते हैं। यात्रा पर जाना भी है गृहस्थियों को। निवृत्ति मार्ग वास्तव में गृहस्थ धर्म से न्यारा है। यात्रा पर ले जाने वाले हमेशा बाबा कहते ब्राह्मण होते हैं। गीत भी है, चार धाम का फेरा किया, परंतु फिर भी बाप से दूर रहे। अब बाप यात्रा पर ले जाने के लिए हम बच्चों को पवित्र बनाते, क्योंकि हमें जाना है मुक्ति धाम और जीवन मुक्ति धाम में। धाम सदैव पवित्र स्थान को कहते हैं। अभी हम थे पतित, अब बाबा पवित्रता का सागर आया हम बच्चों को रूहानी यात्रा सिखाने। तो अब इस जन्म पवित्र रहना है, पवित्र रहकर पवित्र दुनिया की स्थापना करवानी है और अपने घर पवित्र धाम अर्थात मुक्ति धाम जाने के लिए रूहानी यात्रा करना है, वह भी घर बैठे। तो बाबा कहते यह यात्रा वंडर है। प्रश्न किया बाबा ने, बाप को बच्चों की किस एक बात पर बहुत वंडर लगता है? बाप को बच्चों की किस एक बात पर वंडर लगता है? उत्तर में बाबा बोले, जिस जागीर के लिए बच्चों ने आधा कल्प धक्का खाया, पुकारते रहे, वह जागीर देने वाला जब आया है तब उनका बनकर फिर फारगती दे देते हैं। तो बाप को वंडर लगता है, बच्चे चलते चलते ऊंच चढ़ते चढ़ते नीचे गिर पड़ते हैं, यह भी कैसा वंडर है। अर्थात बाबा कहते यह नाटक है प्रभु और माया का। बाप आकर तुम बच्चों को पावन बनाते हैं, पावन दुनिया में ले जाने के लिए। बाप ही बच्चों को पवित्रता की शिक्षा देते हैं। तो बाबा कहते अब जहां जाना है उसको याद करो, यह युद्ध का मैदान ठहरा। तुम बाप के बनते हो, माया फिर तुम्हें अपना बनाती है। इसीलिए बाबा का बनकर बच्चे आश्चर्यवत सुनंती, कथंती, पठंती और फिर भागंती हो जाते हैं। बाबा का बनकर फिर आश्चर्यवत सुनंती, पठंती, कथंती और फिर भागंती हो जाते हैं। माया भी बड़ी बाबा कहते पहलवान है। वह बुद्धि योग बल की युद्ध बाप के सिवाय कोई सिखला ना सके।
सर्वशक्तिमान बाप से योग लगाने से ही बाबा कहते ताकत मिलेगी। तुम जानते हो अब पवित्र बन फिर वापस घर जाना है, तो ऐसी पवित्र दुनिया को याद करने के बजाय बच्चे फारकती दे देते हैं। तो बाबा को वंडर लगता है कि बच्चे ऊपर चढ़ते चढ़ते नीचे गिर पड़ते हैं।
अगला प्रश्न किया बाबा ने, किन बच्चों को बाप द्वारा बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है? किन बच्चों को बाप द्वारा बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है? उत्तर में बाबा कहते, जो बाप के रचे हुए रुद्र यज्ञ की संभाल करते हैं और सदा श्रीमत पर चलते हैं, उन्हें बाप द्वारा बहुत अच्छी दक्षिणा मिलती है। अर्थात बाबा आते हैं भारत भूमि पर, रुद्र ज्ञान यज्ञ रचते हैं। इसमें बाबा कहते कृष्ण का नाम डालने से भूल कर दी है, पर एक ही भगवान निराकार परमात्मा है जो शांति धाम सुख धाम में ले जाने के लिए आता है। तो बाबा कहते तुम पुकारते भी थे कि है पतित पावन, हम पतितों को पावन बनाओ, है दुख हरता सुख करता, हमें दुख की दुनिया से निकालकर सुख की दुनिया में ले चलो। तो बाबा कहते हैं मैं अभी आकर बेहद का बाप रुद्र ज्ञान यज्ञ रचता हूँ, जिसमें सब स्वाहा करना है। जिस घोड़े पर आत्मा विराजमान है, नाम ही है राजस्व राजाई के लिए रुद्र ज्ञान यज्ञ। कितना बड़ा यज्ञ रचते हैं बाबा स्वर्ग की स्थापना करने के लिए। बाबा कहते अब तुम बच्चे सब कुछ ट्रांसफर करते हो, तो दिल में नशा रहता है, बाबा ने यज्ञ रचा है, इसको अच्छी रीति संभालना है, श्रीमत पर चलना है और बहुत अच्छी संभाल कर बाबा से अच्छी दक्षिणा लेनी है। अर्थात बाबा आता है विश्व का मालिक बनाने, विश्व की राजाई देने, स्वर्ग में महाराजा महारानी बनाने। तो बाबा के यज्ञ की संभाल कर बाबा का मददगार बन विश्व का मालिक बनने का पुरुषार्थ करना है। तो बाबा कहते तुमने आधा कल्प धक्का खाया है, बाप आते हैं, ऐसे बाप को फिर तुम फारगती दे देते हो।
कितना प्यारा, कितना मीठा बाबा आया हम बच्चों को सतयुग की राजाई देने और फिर उसे फारकती दे देते हैं। तो बाबा कहते वंडर लगता है, अब अच्छी रीति मुझ बाप को याद करो और जहां जाना है उस दुनिया को याद करो।
गीत सुनाया बाबा ने, हमारे तीर्थ हैं सबसे न्यारे, हमारे तीर्थ न्यारे हैं, हम धरती के सितारे हैं। यह बाप बैठ यहाँ हम बच्चों को लायक बनाते हैं, सांवरे से गोरा बनाते हैं। बाबा कहते तुम श्याम बन गए थे, बाबा फिर तुमको स्वर्ग के लायक सुंदर बनाते हैं। चलते फिरते बुद्धि में बाबा को याद करना है। बस यह अवस्था जम जाए तो तुम्हारा कितना बेड़ा पार हो जाए। हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस, बाबा से तुम इतना वर्षा लेते हो तो ऐसे बाप को कितना याद कर उनकी शिक्षा पर चलना चाहिए। कांटों को फूल बनाना है, अभी तुम बन रहे हो। यह बगीचा है, अभी है फॉरेस्ट ऑफ थार्नस। अकासुर वकासुर यह संगम के नाम है। उद्धार तो सबका होना है, जित-, जो जितना पढ़ेंगे और पढ़ाएंगे, श्रीमत पर चलते रहेंगे, बाप से 21 जन्मों के लिए वर्षा पाएंगे। तो बाबा कहते तुम सदा के लिए सुखी बन जाएंगे। अभी तुम्हारी 100% चढ़ती कला होती है, फिर कलाएं कम होती जाती हैं। इस समय कलाएं बिल्कुल खत्म हो गई हैं। गाते भी हैं, मैं निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। बाप को रहमदिल कहते हैं ना। कल्प कल्प संगम पर आते हैं, भारत स्वर्ग होगा तो सब सुखी हो जाएंगे। अभी बच्चों को श्रीमत पर चलना है, आसुरी मत पर नहीं। तो बाबा कहते तुम बच्चे यहाँ बैठे बैठे रूहानी यात्रा पर हो, बुद्धि यात्रा पर लगी रहे। अगर बुद्धि योग लगा हुआ नहीं है तो जैसे टाइम वेस्ट हो जाता है। तो बाबा कहते हैं टाइम वेस्ट नहीं करना है, तुम्हारा टाइम बहुत वैल्यूबल है। बाबा ने कल हमको संगम की विशेषता बताई कि समय और शक्ति दोनों बहुत वैल्यूबल हैं। अब तुम्हें ना शक्ति गंवाना है ना समय गंवाना है, सेकंड भी कमाई के बगैर नहीं छोड़ना है। बाप तो फुल पुरुषार्थ कराते हैं। बाबा ने विश्व को स्वर्ग बनाने के लिए यह ज्ञान यज्ञ रचा है। तो बाबा कहते जितना याद में रहोगे उतना बेड़ा पार होता जाएगा। हम ब्राह्मण हैं, हमारे ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाप कहते हैं बच्चे आत्म अभिमानी बनो, मनसा वाचा कर्मणा किसको भी दुख नहीं देना, बहुत मीठा बनना है। क्रोध से भी डिससर्विस होती है। संपूर्ण तो अभी कोई बना नहीं, यह भूत बड़े खराब हैं। इन भूतों से बचने के लिए सर्वशक्तिमान पिता परमात्मा की याद में रहना है, बाबा की श्रीमत पर चलना है। बाबा ने जो ज्ञान यज्ञ रचा है पवित्र रहकर उसकी संभाल करनी है और बाबा से बहुत अच्छी दक्षिणा लेनी है। वरदान दिया बाबा ने, यथार्थ विधि द्वारा व्यर्थ को समाप्त कर नंबर ले नंबर वन लेने वाले परमात्म सिद्धि स्वरूप भव। यथार्थ विधि द्वारा व्यर्थ को समाप्त कर नंबर वन लेने वाले परमात्म सिद्धि स्वरूप भव। डिटेल में बाबा बोले, जैसे रोशनी से अंधकार स्वतः खत्म हो जाता है, ऐसे समय संकल्प श्वास को सफल करने से व्यर्थ स्वतः समाप्त हो जाता है, क्योंकि सफल करने का अर्थ है श्रेष्ठ तरफ लगाना। तो श्रेष्ठ तरफ लगाने वाले व्यर्थ बन, तो श्रेष्ठ तरफ लगाने वाले व्यर्थ पर विन कर नंबर वन लेते हैं। अर्थात बाबा हम बच्चों को सदा श्रीमत देते। समय संकल्प श्वास बाप दादा से प्राप्त खजाने हैं, इन खजानों को सफल करो। इस संगम युग का एक एक सेकेंड, एक एक श्वास बहुत वैल्यूबल है। इनकी वैल्यू को समझ अब अंधकार से निकलो, ज्ञान सोजरे में आओ और श्रेष्ठ कर्म करो, श्रेष्ठ संकल्प करो और श्रेष्ठ बन जाओ। तो बाबा कहते तुम बच्चों को नंबर वन जब मिलेगा जब तुम श्रेष्ठ की तरफ अर्थात व्यर्थ से मुक्त होकर समर्थ बनते हो। उन्हें व्यर्थ को स्टॉप करने की सिद्धि प्राप्त हो जाती है। यही परमात्म सिद्धि है। वह रिद्धि सिद्धि वाले अल्पकाल का चमत्कार दिखाते हैं और आप यथार्थ विधि द्वारा परमात्म सिद्धि को प्राप्त करते हो। स्लोगन में बाबा बोले, अपकारी पर भी उपकार करने वाला ही ज्ञानी तू आत्मा है। अपकारी पर भी उपकार करने वाला ज्ञानी तू आत्मा है। बाबा ने हमें ज्ञान दिया, तुम एक आत्मा हो, तुम्हारा पिता परमात्मा है और ड्रामा एक्यूरेट बना हुआ है। नथिंग न्यू का पाठ पढ़ाया तो नथिंग न्यू के आधार पर हर आत्मा को समान दृष्टि वृत्ति से देखना, अपकारियों पर भी उपकार करना, ग्लानि करने वालों के प्रति भी शुभ भावना शुभ कामना रखना। तो बाबा कहते वही ज्ञानी तू आत्मा है जो अपकारियों पर उपकार करती है। ये थे बाप दादा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।